Hello friends, welcome to my channel. I am dietitian Smita Singh. Friends, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक sauce की recipe, जो है tomato sauce की recipe, जो market में आसानी से मिलता है, बट अगर आप घर में बनाते हैं तो बहुत ही हाइजीनिक होता है और pure होता है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही इजी बनाने में है और इसे पूरे साल आप प्रिजर्व करके रख भी सकते हैं और यूज भी कर सकते हैं। आप अगर घर में बनाते हैं तो बहुत ही सस्ता पड़ता है। तो फ्रेंड्स, बनाते हैं tomato ketchup. अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक और शेयर भी कर दीजिए। Thank you friends.
Tomato ketchup बनाने के लिए हमें दो किलो पके हुए लाल टमाटर चाहिए और इसे पानी सुखा के और अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। और 10 कली हमें गार्लिक और एक इंच जिंजर लेके इसे काट के और प्रेशर कुकर में डाल के टमाटर के साथ में इसे पाँच से सात विसल लगाएँगे। उसके बाद इसे छान कर प्यूरी हम एक पेन में डाल के गैस पे पकाएँगे और ये कम से कम 15 से 25 मिनट्स तक इसको बॉईल करके इसे गाढ़ा करेंगे। जब ये गाढ़ा हो जाएगा तो हमें दो चम्मच शुगर डालना है और शुगर डाल के गरम मसाला डालेंगे, हाफ चम्मच गरम मसाला और हाफ चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे इसका कलर अच्छा हो जाएगा और ये टमाटर sauce पूरी market की तरह दिखने लगेगी। अभी देखिए ये पूरा तरह से तैयार हो गया है और इसे हम एकदम गाढ़ा तैयार हो गया है और इसे हम उतार लेंगे पेन से और इसे ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसे चेक करेंगे कि ये ठंडा हो गया और ये एकदम गाढ़ा हो जाएगा। तो फिर ठंडा होने के बाद हम दो चम्मच इसमें विनेगर डाल देंगे और विनेगर डाल डाल के और किसी बॉटल में जो पानी जिसमें ना हो उस बॉटल में डाल के आप पैक करके इसे आप एक साल तक रख सकते हैं प्रिजर्व करके। तो आप इसे टेस्ट करके देखिए, अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और इस तरह से देखिए ये गाढ़ा एकदम पूरी तरह से तैयार है टमाटर sauce और इसे आप किसी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं।